व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो Web Development पे है। ये हमारा आज का फर्स्ट लेक्चर है। तो इसके लिए हम जो है सबलाइम टेक्स्ट ऐप है वो यूज़ करेंगे। हमारे पास जो एडिटर होगा उसका यहाँ पर हम कंट्रोल एन कर लेते हैं न्यू फाइल के लिए। सबसे पहले हमने इस फाइल को सेव करना है, कंट्रोल एस प्रेस करेंगे। ये हमारे पास डेस्कटॉप में है। आप कोई भी फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से आपने कोई न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं कर लेता हूँ न्यू फोल्डर क्रिएट। तो इसका नाम मैं रख लेता हूँ वेब क्लासिक वेब रख लेते हैं, जो हमारे चैनल का नाम है। ठीक है, क्लासिक वेब एंड टेक्नोलॉजी है, क्लासिक वेब रख लेते हैं। Then हमने इसको ओपन करना है। इसके अंदर हम फाइल का नेम लिखते हैं, तो मैं फाइल का नेम Lecture 1 लिख लेता हूँ, .html। ये एक्सटेंशन आपने साथ लिखनी है, नीचे से इसके एक्सटेंशन को सिलेक्ट भी कर लेना है। ये आपने सेलेक्ट कर लेनी है यहाँ से। यहाँ पे आपने लिखना है .html। Then आपने इसको सेव कर लेना है। जब भी हमारे पास सेव हो जाएगी आपने यहाँ से स्टार्ट करना है। आप HTML वो देख सकते हैं कि मैंने सिर्फ H लिखा था तो मेरे पास सारी फाइल आ गई थी। अब ये हमारे पास टाइटल का टैग होता है। आप देख सकते हैं कि HTML का टैग ये ओपनिंग टैग है, ये इसका क्लोजिंग टैग है, ये हेड का ओपनिंग टैग है, ये हेड का क्लोजिंग टैग है, ये बॉडी का ओपनिंग टैग है और ये बॉडी का क्लोजिंग टैग है। हर एक का ओपनिंग और क्लोजिंग टैग आपने हमेशा से याद से लिखना होता है। जब आप टैग कोई लिखें, उसको ओपन करें तो आपने उसको लाजमी क्लोज भी कर लेना है। क्लोज के लिए आपने ये वाली बार लगानी है साथ और उसके सेम नेम दोबारा लिख देना है इसी एंगल ब्रैकेट्स के अंदर, तो वो आपका क्लोजिंग टैग हो जाएगा। आप इधर टाइटल कोई भी वेबसाइट का दे सकते हैं जो आप वेबसाइट जिसके रिलेटेड बना रहे हैं। तो मैं इसको भी नहीं यूज़ करता। अभी आप स्टार्ट कर रहे हैं, फर्स्ट लेक्चर है, तो हम जस्ट आपको एक सिंपल ओवरव्यू देते हैं। अच्छा जी, Web Development के लिए जो हमारे यूनिवर्सिटी स्कूल कॉलेज में पढ़ाया जाता है वो ये होता है कि जी ये बेटा पैराग्राफ का टैग है, ये पी है, पिक्चर या इमेज का टैग है तो इमेज है, इस तरह के वो टैग बताते हैं। हाइडिंग का टैग है तो H1 है, H2 है, ये बड़ी हाइडिंग के लिए, छोटी हाइडिंग के लिए। मैं आपको एज अ प्रोफेशनल काम सिखाता हूँ। जब हम किसी भी सॉफ्टवेयर हाउस या कंपनी में जाएंगे तो वो हमें एक PSD देंगे, तो इसके लिए हमें फ़ोटोशॉप का जानना भी ज़रूरी होता है कि हमें थोड़ा बहुत फ़ोटोशॉप भी आता हो। तो PSD आप देख सकते हैं, ये हमारे पास PSD है। इसको फ़ोटोशॉप में मैंने ओपन किया है क्योंकि PSD Photoshop में ही ओपन होती है। इसको मैं जूम कर रहा हूँ। ये हमारे पास PSD, ये हमारे पास एक डिज़ाइनर जो होते हैं उन्होंने एक हमें PSD बना के देनी होती है जी ये रिक्वायरमेंट्स हैं जो हमारे पास कस्टमर है उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं। तो आपने इस रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल करते हुए एक HTML CSS bootstrap के साथ कोड करना है। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल इधर HTML और CSS को यूज़ करेंगे, बूटस्ट्रैप की तरफ जाएंगे पर बाद में, अभी नहीं। तो ये हम देख लेते हैं जी हमारे पास ये एक, ये यहाँ से शुरू होता है और ये एक, ये हमारे पास ये जो एक फ्लैक्स ये कंटेनर है, मतलब ये हम पहले इस वाले एरिया को सारे को इसके ऊपर कोड करेंगे, उसके बाद हम नीचे वाले एरिया पे कोड करेंगे, उसके बाद ऐसे then हम इस सब को डिवाइड करके चलते जाएंगे। तो सबसे पहले हमें इस पे कोड करना है, तो हमने यहाँ से मार्केट टूल को डिसलेक्ट करके यहाँ से ये वाला टूल सेलेक्ट करना है।
तो ये लेयर 39 इसको मैंने सेलेक्ट किया है। यहाँ पे जाके राइट क्लिक करना है तो लेयर का नेम आ जाएगा। ये लेयर 39 है और एक लेयर 66 आ रही है। पहले हम चेक कर लेते हैं जी 66 लेयर कौन सी है। जब हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो ये आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, मैं यहाँ से कंट्रोल प्रेस करके इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये पूरा उसने बैनर जो है वो उसने सेलेक्ट कर दिया है। पर हमें ये नहीं चाहिए, हम इसको कंट्रोल डिसलेक्ट कर देते हैं। इसको लेयर 39 पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं फिर कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो मेरे पास ये सिलेक्ट हो गया है। इसका मतलब है कि ये हमारे पास जो लोगो वगैरह ना कंपनी का, उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। सिंपली कंट्रोल सी करके कंट्रोल एन करूँगा तो उसी साइज़ की वो एक फ़ाइल न्यू क्रिएट कर लेगा। यहाँ से मैं ओके कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं कंट्रोल we कर देता हूँ। वो जो मेरे पास लोगो था उसने यहाँ पे ला के कॉपी पेस्ट कर दिया है। अब हमारा काम नेक्स्ट है जी, हमने इसको कंट्रोल शिफ्ट एस करके सेव कर लेना है। और सेव किस में करना है, उसी फाइल में जिसमें हम ये सारा काम कर रहे हैं। तो वो हमने डेस्कटॉप पे बनाई थी, तो यहाँ पे देख लेते हैं वो क्या थी, क्लासिक के नाम से थी, क्लासिक वेब, ये रही। तो इसको हमने लोगो है तो लोगो लिख लेते हैं, सॉरी ये कंट्रोल शिफ्ट एस के साथ करते हैं। तो पहले मेरे पास PSD save हो गई है, हमने इसको लोगो लिख लेना है। लोगो लिख के यहाँ से इसकी एक्सटेंशन हमने PNG रख लेनी है, ठीक है। यहाँ से ये PNG आ गई, इसको सेव सिंपली कर लेंगे तो ये मेरे पास PNG इसकी सेव हो गई। नेक्स्ट हमें क्या चीज़ चाहिए, ये टेक्स्ट है, ये सिंपली हमने लिखना है, इसमें कोई और पिक्चर्स वगैरह उठाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ हम अभी ये वाला फर्स्ट जो है इसका पोर्शन वो डिज़ाइन करने लगे हैं। तो अब हम कोड की तरफ चलते हैं। इधर हमने दो चीज़ें होती हैं जी। पहले हमने CSS, एक जो हमारे पास CSS है ना वो होती है बेसिकली स्टाइलिंग के लिए। तो स्टाइलिंग कुछ इंटरनल होती है, एक्सटर्नल होती है। ज़्यादातर जो प्रोफेशनली यूज़ हो रही होती है वो एक्सटर्नल है। हम CSS की एक अलहदा से फाइल क्रिएट कर लेंगे। तो हम सिंपल CSS की एक अलहदा से फाइल क्रिएट कर लेते हैं। कंट्रोल एंड में प्लस एंटर करता हूँ और कंट्रोल एस के साथ इसको सेव करता हूँ। इसी के अंदर वो मैं फाइल सेव करने लगा हूँ, मैंने उसका नाम रख लिया है स्टाइल1, ठीक है। डॉट उसकी एक्सटेंशन दे देते हैं CSS। यहाँ से भी आपने नीचे से भी उसकी सिलेक्ट कर लेनी है, CSS जहाँ पे लिखा होगा उसको आपने सिलेक्ट करना है। ये आप यहाँ से सर्च कर लें, ये रहा css.css, ये वाला हमने सेलेक्ट कर लिया है और इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। ये हमारे पास सेव जो हुई है, तो ये हमारे पास, हम इधर काम कर रहे थे तो वो हमारे पास हमने एक न्यू स्टाइल शीट क्रिएट करी है। अब मैं बताता हूँ कि इसको हमने लिंक कैसे करना है।
तो उसको लिंक करने के लिए मैं बॉडी के अंदर चला जाता हूँ, एंटर प्रेस करूँगा। सिंपल मैंने यहाँ पे लिखना है, मैंने li लिखा है तो मेरे पास वो लिंक का टैग वो दे रहा है। सिंपल एंटर प्रेस करूँगा। ये हमारे पास ये जो एडिटर है सबलाइम टेक्स्ट, ये हमें खुद ही कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ें वो खुद ही बताता जाता है कि रेफ आप सजेस्ट करता है कि आपने ये काम करना है। तो हमने उसका नाम रखा था स्टाइल 1, इस तरह ही है, स्टाइल 1 हमने रखा था .css। तो ये हमारे पास वो शीट जो है वो रन हो गई है। तो हमने इसको चेक करना होगा क्या वाकई हमारे साथ ये जो शीट है वो रन है। तो इधर हम कुछ भी लिख लेते हैं, जैसे मैं अपना नेम लिख लेता हूँ देखने के लिए कि हमारे पास जो शीट है वो उसके साथ अटैच हो गई है कि नहीं। तो हम सिंपली इसको क्लोज़ करेंगे, तो इसमें जाएंगे जो हमने फोल्डर बनाया हुआ है क्लासिक वेब के नाम से। तो ये हमारे पास जो फाइल है ये है। तो सिंपल इसको ओपन करता हूँ मैं यहाँ पे कंट्रोल you press कर रहा हूँ और ये देखें लिंक जो हमने अभी लिखा था। सिंपल मैं कंट्रोल को प्रेस करके यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे पास नेक्स्ट फाइल ओपन हो गई है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये जो नेक्स्ट फाइल है ये ओपन हो गई है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो लिंक है वो उसके साथ एक्यूरेटली वर्क कर रहा है। अगर वो नेक्स्ट फाइल ओपन ना हो तो वो एक एरर सा दे देता है। तो अब हम इसमें सिंपल कोड करके देखते हैं। फर्स्ट हमने क्या करना है, हमारा PSD में क्या है जी, हमने ये लोगो इसके अंदर अटैच करना है। तो लोगो मतलब पिक्चर है एक, तो पिक्चर का कोड लगेगा। उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे एक डिव बनाएंगे। सारा काम टोटली इसका डिव पे होता है। मैंने डिव का टैग ले लिया है, इसको एंटर प्रेस कर देता हूँ। इसको मैं लिख देता हूँ कि नेविगेशन टॉप है, तो मैं नेव टॉप के नाम से, ये आप अपनी मर्ज़ी से जो आपको याद रह जाए उसके नेम से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी नाम। क्लास बना के हमने सिंपली लिखना है नेव टॉप। ये हमारे पास नेव टॉप आ गया। Then enter करेंगे। फिर मैं इसके अंदर एक और डिव बना रहा हूँ। ठीक है, डिव के अंदर मैंने एक डिव बनाई है, ये मेरी मेन डिव है, उसका नाम मैंने नेव टॉप रखा है। ये डिव है, इसमें फिर क्लास मैं क्रिएट कर रहा हूँ। क्लास क्रिएट करी, इसके आगे मैं इसका नाम लिख लेता हूँ लोगो। ठीक है, क्योंकि ये मैंने लोगो के लिए एक डिव बनाई है। तो सिंपली मैं यहाँ पे अब इमेज लिख रहा हूँ, तो वो मुझे सोर्स पूछ रहा है कि आपकी इमेज कौन सी है। तो मैंने logo.png के नाम से सेव की हुई है। तो मैं सिंपल logo.png लिखूँगा, कंट्रोल एस करता हूँ। तो हम अपनी वेबसाइट को देखते हैं, यहाँ पे जाके सर्च रन करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो है वो उसने लोगो जो है वो शो करवा दिया है। अब ये आप PSD में देखें तो हमारे पास इधर ये काफ़ी फासले पे है, ऊपर से भी इन चीज़ों को ये जो फासला होता है ना, इसको पैडिंग कहते हैं Web Development में। तो हम इसकी पैडिंग सेट करेंगे, तो पैडिंग सेट किस में होगी, वो स्टाइल शीट में जाके होगी। तो मैं इसको ख़त्म करता हूँ। पैडिंग सेलेक्ट करनी है। अब आपको मैंने बताया था कि हमने नेम रखा है, ये क्लास का नेम है लोगो। ये लोगो इसलिए रखा है कि हमें आगे जाके जब इसकी पैडिंग सेट करनी है तो सिंपल क्लास का नेम लिखेंगे और उसकी पैडिंग वगैरह सेट कर लेंगे।
अब मैं यहाँ पे लोगो है तो यहाँ पे सिंपल लोगो लिखता हूँ, लोगो डॉट लोगो लिखते हैं, डॉट लोगो लिखा, उसके बाद ये करली ब्रैकेट्स लगाई। यहाँ पे मैं इसका पैडिंग लिख रहा हूँ। तो पैडिंग सबसे पहले हमारी जो पैडिंग है वो कैसे चलती है, सबसे पहले वो क्लॉकवाइज चल रही होती है, टॉप, उसके बाद राइट, फिर बॉटम, फिर लेफ्ट। तो सबसे पहले हम यहाँ पे टॉप की पैडिंग देंगे, तो मैं उसकी टॉप की पैडिंग 20 पिक्सल दे देता हूँ। Then मैं उसकी राइट साइड की देता हूँ 0 px, simple 0 भी लिख सकता हूँ। उसके बाद मैं बॉटम की दे रहा हूँ, बॉटम की भी मैं 20 px दे देता हूँ। उसके बाद राइट साइड पे थोड़ी सी ज़्यादा है तो उसकी मैं 40 px दे के तो इसको ऐसे ही करते हैं, कंट्रोल S कर दिया, ये भी हमारे पास कंट्रोल S हो गया। तो हम इसको अब रन करके तो चेक करते हैं कि हमारी पैडिंग ने वर्क की। ये आप देख सकते हैं कि ये इधर से भी उसने फासला ले लिया, यहाँ से भी, और जो हमने दो पैडिंग सेट की थी इनकी, ये आगे आ गया थोड़ा सा। इसको लाइव इंस्पेक्ट भी कर सकते हैं, ये आपके लिए अभी मुश्किल हो जाएगा, इसको हम बाद में यहाँ से सीखेंगे करना। मतलब ये हमारे पास उसकी पैडिंग वगैरह ठीक कर तरह से दोनों लिंक्स हो गई हैं, फाइल्स और वर्क कर रही हैं। हम इसकी पैडिंग यहाँ से बढ़ाते जाएंगे। यहाँ पे टॉप पे 20 मैंने करी है तो इसकी मैं कम भी कर सकता हूँ या 30 कर देते हैं। ये हमने 30 कर दी, बॉटम भी हमने 30 कर दी, इसको हम 70 कर देते हैं। Then control S किया मैंने, तो इसको जाके रिफ़्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये उसको थोड़ा सा और आगे ले आया है। तो हम इसकी PSD में चलते हैं। जो प्रोफेशनल होते हैं वो तो इसकी इस तरह पैडिंग सेट चेक करके फिर उसकी पैडिंग देते हैं। मैंने यहाँ से जैसे ये पैडिंग चेक कर रहा हूँ, ये मेरे पास अभी मिलीमीटर्स में है, तो ये उसकी विड्थ और हाइट बता रहा है। तो जो इसकी विड्थ है वो 82 है, इसको हम पिक्सल में सिंपल करके तो इसकी देख सकते हैं, ठीक है। तो जस्ट आपको भी बता रहे हैं कि इसकी सेटिंग वगैरह कैसे करते हैं। अब हमारा जो फर्स्ट है उसमें जो मेन काम रह गया है वो आगे है स्ट्रिंग, ड्रम्स और ये हमने सारी नेम्स वगैरह लिखने हैं और ये नेम कैसे लिखे जाएंगे, तो वो नेम हम इसमें लिखते हैं। अब ये हमारी फर्स्ट डिव थी, इसके अंदर ही हमने वो नेम भी लिखनी है। ये जो पिक्चर की डिव है ये हमारे पास एंड हो गई। नेक्स्ट हमने एक और डिव क्रिएट कर लेनी है। डिव सिंपल लिख रहा हूँ, इसके आगे मैं डिव की क्लास बना रहा हूँ, उसको मैं नाम दे देता हूँ टॉप टेक्स्ट, ठीक है। आप कोई भी नेम दे सकते हैं यहाँ पे अपने याद रखने के लिए, या जो उसके रिलेटिव्स नेम हो उसके तरह का नेम दे सकते हैं जी। सिंपल। अब हमने यहाँ पे क्या करना है जी, उनके नेम लिखने हैं। तो नेम लिखने का तरीका क्या है, एक हमारे पास ULLIA, ये एक सिंटैक्स है जहाँ जो भी इसको आप कह लें वो हमारे पास यूज़ होगा। मैंने UL का ओपनिंग और क्लोजिंग टैग लगा दिया, उसके बाद मैं LI LI का ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग लगाऊंगा। इसके अंदर ही मैं एक ए का टैग है, उसको रेफरेंस का, उसके आगे ये देख सकते हैं रेफरेंस वगैरह भी आ गया। जब आप मज़ीद इसके अंदर न्यू पेजेस ऐड करेंगे तो उन पेजेस के आपने यहाँ पे रेफरेंस देने हैं, वो पेज हमारे पास रन हो जाएगा। तो सिंपली ऐसे है। अब मैं पहले नेम देख लेता हूँ। फर्स्ट नेम हमारे पास क्या है, वो है स्ट्रिंग्स। वो हमारे पास नेम क्या है, स्ट्रिंग्स है। तो हमने इसमें कोड में जाना है, तो सिंपली यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ है स्ट्रिंग। ये आपको यहाँ फ्रंट एंड पे शो नहीं होना, ये बैक एंड पे रहने वाला है, इसलिए मैंने इसका स्मॉल लिखा है। फर्स्ट लेटर यहाँ पे ये शो होगा, तो इसको हम सही तरह लिख लेते हैं स्ट्रिंग। ये हमारे ने स्ट्रिंग लिख लिया है, स्ट्रिंग्स, ठीक है। तो सिंपली आप इस लाइन को कॉपी कर लें, कंट्रोल सी करके, कंट्रोल सी कर लें आप, सॉरी कंट्रोल सी करना था। Then आपने यहाँ पे इसको कंट्रोल we करते जाएं, जितने आपके पास नेम होंगे आप उतनी दफ़ा इसको कंट्रोल we कर लें। मैंने इसको 5-6 दफ़ा कर लिया है। नेक्स्ट मैं नेम देख लेता हूँ क्या क्या है। ड्रम्स है, परक्यूशंस हैं। यहाँ पे सिंपली अब नेम चेंज करने हैं, तो इसका नेम कर लेते हैं ड्रम्स। तो इसके पीछे भी यहाँ पे भी ड्रम आएगा। फिर नेक्स्ट हमारे पास था परक्यूशंस, PERCUSSION परक्यूशंस है। इधर भी हमने परक्यूशंस लिखना है, PERCUSSION। Okay, then next देख लेते हैं। नेक्स्ट नेम क्या है, विंड है, music stands and belly dance है, ठीक है। ये आप नेम है, जिस तरह भी कि आपके यूज़र की कस्टमर की रिक्वायरमेंट होंगी वो आपने लिखनी होती हैं। तो यहाँ पे हम इसका नेम चेंज करते हैं, विंड है। नेक्स्ट था हमारे पास म्यूज़िक I think, और नेक्स्ट था म्यूज़िक स्टैंड था, music stand and belly dance, ये मैंने लिख लिए, ठीक है। ये अब नेक्स्ट भी मैंने इसको भी चेंज करना है। ये पता हमारे पास music stand and then ये है बेली डांस जी, ये हमारे पास हो गई। अब हम इनको देखते हैं कि जी क्या अभी मैंने इसकी स्टाइल शीट को सेट नहीं किया, तो ऐसे ही हम चेक करते हैं कि क्या ये हमारे पास ठीक हुआ है। तो मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। ये हमने रन किया, ये आप देख सकते हैं वो सारे नेम आ तो गए हैं पर ये नीचे आए हैं। तो हमारे पास PSD में कैसे हैं वो उसके आगे शो हो रहे हैं, जैसे आप यहाँ पे ये देख सकते हैं PSD में उसके आगे हमारे पास शो हो रहे हैं।
तो हमारा अब नेक्स्ट काम है जी इसको सेट करना, ये हमारे पास आगे कैसे आएंगे। ये एक हमारे पास एक चीज़ होती है, एक सीन है यहाँ पे, उसको फ्लेक्स कंटेनर के नाम से जानते हैं। तो हमने यहाँ पे नेव टॉप है ना, ये हमारे पास नेव टॉप है, इसके अंदर इमेज भी आ रही है, ये सारे नेम भी आ रहे हैं। तो हमने इनको एक यहाँ पे ऐसे फ्लेक्स में शो करवाना है, तो उसको उसके अगेंस्ट जो कोड है वो हम लिखते हैं। तो सिंपली हमने भला क्या करना है, ये नेव टॉप है, इसका यहाँ पे आगे क्लास बना लेंगे। जैसे ही मैंने यहाँ पे लोगो की क्लास पहले बनाई थी, तो इसके ऊपर पहले हम नेव टॉप की क्लास एक बना लेते हैं। सिंपली नेव टॉप की मैंने क्लास बना ली है, उसका मैंने डिस्प्ले करना है फ्लेक्स। डिस्प्ले कौन सा करना है, डिस्प्ले फ्लेक्स कर दूंगा तो वो मेरे पास एक लाइन में शो हो जाएंगे। मैं आपको भी रन करके दिखाता हूँ। हमने इसको सेव नहीं I think करा, कंट्रोल एस कर देंगे, इसको भी कंट्रोल एस करेंगे। हम अब सेव कर लिया है, अब इसको चेक करके देखते हैं, तो ये नहीं हो रहा। हम कोड को देख लेते हैं एक दफ़ा फिर। ये हमारे पास यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि मिस्टेक हो गई है। तो यहाँ पे ये एडिटर ऐसा है जी, आपने इसने आपको एरर बताना नहीं है। ये हमने एक इसका लेटर मिस कर दिया था, NAC लिख लिया था, हमारे पास NAV था, इस वजह से ये इशू कर रहा था। तो अब हम इसको देखते हैं, ये आप देख सकते हैं कि हमारे पास फ्लेक्स में आ गए हैं, ये इसके आगे आ गया। अब इसको हमने एक लाइन में लिखना है। उसके बाद ये इनके कलर्स वगैरह, ये इसके डॉट्स हैं, इनको ख़त्म करने हैं। तो ये हमारे पास कैसे कोड होगा वो मैं आपको भी बताता हूँ। ये बेसिकली सारा कोड है इसके अंदर होने वाला। तो इसके अंदर मसलन हमारे पास स्टाइल शीट है, हमने इसको स्टाइल करना है। तो स्टाइलिंग में हमने इसको क्या करना है, जो हमारे पास इधर देख सकते हैं आप UL LI का कोड है, इसको हमने सेट करना है। तो ये हमारे पास टॉप टेक्स्ट के आगे UL आ रहा है, तो हमने टॉप टेक्स्ट के साथ लिखना है टॉप टेक्स्ट। स्पेल आपने देख लेने हैं, आपके जो क्लास के स्पेल होंगे वही आपने लिखने हैं, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगी। ये मैंने इसको उसके साथ लिखा है। Then अब हमने क्या करना है, इसका डिस्प्ले ब्लॉक कर देना है। डिस्प्ले को किस में करना है कि ब्लॉक में शो हो। एंड कंट्रोल प्लस एस किया है, इसको मैं चेक कर लेता हूँ। कंट्रोल एस, बाकी हम कोड लिखते हैं then इसको हम चेक करते हैं। टॉप टेक्स्ट था हमारे पास, इसका नेम टॉप टेक्स्ट। सिंपली आप यहाँ से इसको कॉपी करके भी यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं।
कंट्रोल we, ये टॉप टेक्स्ट ही है। नेक्स्ट हमने क्या करना है, जो हमारे पास दूसरा है कंट्रोल we top text, उसके बाद LI है। LI में हमने क्या करना है, उसका डिस्प्ले जो है वो इनलाइन ब्लॉक कर देना है। डिस्प्ले इनलाइन मतलब एक लाइन में हो। नेक्स्ट हमने क्या करना है, डॉट then फिर कंट्रोल, अब हमने ए को यहाँ पे टैग करना है और उसके साथ हमने इसकी टेक्स्ट डेकोरेशन जो है वो उसका कलर वगैरह है वो नन कर देते हैं। तो टेक्स्ट डेकोरेशन जो है उसको नन करना है, ये हमारे पास यहाँ पे नन हो जाएगी। Then हमने क्या करना है, उसका कलर ब्लैक कर देना है टेक्स्ट का, सिंपली ये हो गया। नेक्स्ट उसकी अपने चेक कर लेते हैं कि आगे से क्या सीन है, फिर उसके अगेंस्ट जो है वो काम होगा। ये आप देख सकते हैं कि वो सब हमारे पास अब एक लाइन में आ गए हैं। अब इनके दरमियान में जो फासला है ये कम है और ऊपर वाली पैडिंग इसकी कम है, तो वो हम देख लेते हैं जो उसको कैसे सेट करना है। ये मेरे पास फाइल है, इसकी मैं पैडिंग दे लेता हूँ टेक्स्ट की, ठीक है। ये जस्ट टेक्स्ट ही मैं पैडिंग दे रहा हूँ, इसको मैं 15 पिक्सल देता हूँ, भला वो कितनी आती है। कंट्रोल एस किया, वीडियो हमारी लेंथी होती जा रही है, मैं इसको शॉर्ट करने की कोशिश करता हूँ। तो ये देख सकते हैं कि उनके दरमियान में जो है पैडिंग आ गई है। अब हमने इसको ज़्यादा ऊपर है तो उसको नीचे लाना है, तो इसकी पैडिंग सेट करनी पड़ेगी। उसके लिए हमने किसको पैडिंग देनी है आप यहाँ पे देख सकते हैं जी। ये सारे किसके अंदर आ रहे हैं, टॉप टेक्स्ट के। तो टॉप टेक्स्ट की एक अलहदा से हमने क्लास क्रिएट करनी है। मैं यहाँ पे टॉप टेक्स्ट की क्लास क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पे डॉट लगाएंगे। टॉप टेक्स्ट की क्लास क्रिएट करने के बाद मैं उसको पैडिंग देता हूँ। टॉप की सबसे पहले पैडिंग आती है, तो टॉप की पैडिंग हमने ऊपर उसको 30 पिक्सल दी हुई है, वो पिक्चर थी, इसको भी 30 पिक्सल दे के चेक कर लेते हैं कितनी आएगी। राइट साइड की है, राइट साइड पे मैं इसको दे देता हूँ 30 पिक्सल, अगेन 40 पिक्सल दे देते हैं। उसके बाद नीचे वाली साइड की भी इसको 20 पिक्सल दे देते हैं। Then right left side वाली इसको दे देते हैं 50 पिक्सल, ठीक है। तो इसको अब हम चेक कर लेते हैं। कंट्रोल एस मैंने प्रेस किया है, तो इसको रन करके देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं कि जी ये इसके सामने आ रहा है। हम इसको यहाँ से इंस्पेक्ट करते हैं, मतलब हमारे पास यहाँ पे ये पैडिंग का मसला चल रहा है। इसको सेट करना हो तो हम इधर से साथ साथ इसकी पैडिंग सेट कर सकते हैं, साथ साथ इसको देख भी सकते हैं जी ये कितना इसमें होनी चाहिए, कितनी इसके अगेंस्ट ठीक आएगी। मैं इसको यहाँ पे 50 कर लेता हूँ और इसकी राइट साइड वाली जो पैडिंग है वो भी इंक्रीज़ कर देता हूँ, वो भी मैंने इसकी इंक्रीज़ कर दी है।
मैंने 150 कर दी। तो ये वैसे तो 50 और 150 ये प्रोफेशनली नहीं है, पर बाद जब आप बूटस्ट्रैप में जाएंगे तो आपके लिए ये इजी हो जाएगा इसको यहाँ से सेट करना है। इसको हम 150 कर देते हैं और ये फर्स्ट वाली को हमने 50 करना है, 50, कंट्रोल एस। Then हम अब इसको रन करके देखते हैं। तो अब देख सकते हैं कि जी ये एक लाइन में हमारे पास आ गया है। नेक्स्ट काम हमारा है जी, हमने ये पिक्चर जो है ये इसके नीचे लगानी है। तो सिंपली मैं आपको ये पिक्चर लगा के तो इस वीडियो को यहाँ पे हम एंड करते हैं। नेक्स्ट फिर हम अगली वीडियो में काम करेंगे। ये पिक्चर हमारे पास काफ़ी बड़ी है तो इसको हम मार्की टूल के साथ डिसलेक्ट कर लेंगे। ये हमने मार्की टूल लिया है, जितनी हमारे पास पिक्चर है उतना उसके हमने एरिया सेलेक्ट करके simply control C control N and okay करके कंट्रोल we करना है। ये हमारे पास पिक्चर आ गई। Simply control shift S press करना है और इस पिक्चर को, इसको हम लिख लेते हैं, ये बैनर है हमारा, बैनर 1। इसको JPG के अंदर हमने यहाँ पे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद ओके करें। अब आपने सिंपली वहाँ पे एक पिक्चर लगानी है कोड में। अब यहाँ पे आप एक न्यू क्लास क्रिएट कर लेते हैं। ये डिव यहाँ पे ख़त्म हो रही है, यहाँ पे एक न्यू डिव हमने क्रिएट करनी है। डिव में क्लास का नेम रख लेते हैं बैनर, BANNER, banner 1 लिख लेते हैं। सिंपली हमने यहाँ पे इमेज एक लगानी है, तो मैं इमेज का टैग लिखता हूँ और इमेज मैंने सेव करी थी banner1.jpg के नेम से। तो सिंपली मैंने banner1.jpg लिखा है, इसको कंट्रोल एस किया है। इसकी मैं साथ ही विड्थ यहाँ पे इसको दे देता हूँ, ठीक है। जब मैं इसकी यहाँ पे साथ ही इसको विड्थ दे दूँगा तो ये 100% इसकी विड्थ देंगे तो ये उसमें कोई इशू वगैरह नहीं आएगा। तो मैं इसकी विड्थ दे देता हूँ 100%, ठीक है। ये कंट्रोल एस किया तो <clears throat> ये आप देख सकते हैं हमारे पास वो पिक्चर भी उसके नीचे आ गई है। नेक्स्ट वीडियो जो इसका नेक्स्ट पोर्शन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। जैसे कि ये हमारे पास इसका नेक्स्ट पोर्शन है, ये हम आपको बताएंगे। इसमें आपने नेक्स्ट वीडियो के लिए आप इंतज़ार कीजिए, जल्द ही हम वो अपलोड कर देंगे। आपने जस्ट रिलेटिव पोजीशन और एब्सोल्यूट पोजीशन के लिए के रिलेटिव आपने गूगल से या क्रोम से आप सर्च कर सकते हैं, किसी भी ब्राउज़र से। रिलेटिव पोजीशन CSS में, HTML में क्या होती है, एब्सोल्यूट पोजीशन। जब तक आप खुद काम नहीं करेंगे आपको नहीं आएगा, वीडियोस वगैरह देख के, लेक्चर्स देख के भी नहीं आएगा। हमारी तो यही उम्मीद है कि आप इस काम को सीख जाएं। Web Development जितनी बड़ी फील्ड है इस वक्त इस दुनिया में, दूसरी फील्ड उसके आगे कुछ भी नहीं है। तो आपने रिलेटिव पोजीशन और एब्सोल्यूट पोजीशन के लिए काम करना है।
उसके रिलेटेड सर्च करना है। और ये जो हमने पहला काम किया है, ये फर्स्ट बैनर इसका डिज़ाइन किया है और नीचे पिक्चर वगैरह लगाई है। आप ये पिक्चर वगैरह लगाएं और बैनर लगाएं। मैं आपको ये लिंक दे दूंगा जहां से आपको ये वाली PSD भी मिल जाएगी। और सोर्स कोड तो मैं आपको कभी भी प्रोवाइड नहीं करूँगा, वो पहले आप सीखें, बाद में जहाँ पे आपको कोई मसला वगैरह होगा आप कमेंट सेशन में मेरे साथ बात करें। मैं Gmail अकाउंट अपना लिख देता हूँ, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट मेल कर सकते हैं, मैं आपको उसका फ़ौरन रिस्पांस दूँगा। ओके ठीक है फ्रेंड्स, बने रहिए मेरे साथ, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।